तो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आपके प्यारे चैनल JR Tutorials में। ठीक है, जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी ट्वेल्थ बैच शुरू कर दिया है बायोलॉजी का। ठीक है, हमने एक लेसन ऑलरेडी कंप्लीट भी कर दिया है। कौन सा लेसन? जिसका नाम है reproductive in, uh, reproduction in higher and lower plants की बात कर रहा हूं मैं। ठीक है, वो ऑलरेडी कंप्लीट है और वो हम आपके बोर्ड के पर्सपेक्टिव से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लेसन है। तो अगर आपने वो लेसन नहीं पढ़ा है तो जाके पढ़ लीजिए। ठीक है, चैनल में जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, आपको ट्वेल्थ बायोलॉजी का सेक्शन मिल जाएगा, आप वहां से जाके वो सारी चीजें पढ़ सकते हैं। ठीक है, आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूं नेक्स्ट लेसन। ठीक है, जिसका लेक्चर नंबर टू, इसका मतलब क्या है कि लेक्चर नंबर वन भी ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, तो वो भी आप जाके सबसे पहले चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि उसमें ही मैंने आपको बहुत सारी चीजें, बहुत सारी बेसिक बेसिक चीजें आपको बता दी है। और इस वीडियो में हम लोग थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाने वाले हैं, तो अगर आपने वो बेसिक चीजें नहीं देखी है तो पहले आप जाके उन लेक्चर्स को अच्छे से गो थ्रू करिए, अच्छे से रिवाइज करिए और तब आप आके ये लेक्चर को देखिए। ठीक है, समझ में आ रही है बात? अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो ये मेरा यूजर आईडी है, आप जाके मुझे वहां फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको मेरे लेक्चर्स पढ़ते टाइम पे कोई भी डाउट आता है, किसी भी मोमेंट पे कोई भी डाउट आता है, तो आप मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं कि सर मुझे ये ये डाउट है, तो मैं आपके डाउट्स को ऑन the spot वहां पे सॉल्व कर दूंगा। अगर आपको सारी चीजें समझ में भी आ रही हैं, ठीक है, तो भी आप मुझे आके मैसेज कर सकते हैं कि सर मुझे आपका पढ़ाया हुआ सब कुछ समझ में आ रहा है, क्योंकि एक टीचर के लिए क्या होता है कि बच्चों को सब समझ में आए, वही एक टीचर के लिए बहुत बड़ी बात होती है। ठीक है, तो इस पे, अ, मुझे फॉलो करना ना भूलें। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अपनी लेसन की तरफ। ठीक है, हम लोग ने क्या क्या स्टार्ट कर दिया था ऑलरेडी, हम लोग ने Reproduction के बारे में पढ़ लिया था, Reproduction क्या होता है वो हम लोग ने समझ लिया था। एसेक्सुअल Reproduction की भी बात हो गई थी। एसेक्सुअल Reproduction में मैंने आपको गैम्यूल फॉर्मेशन, ठीक है, गैम्यूल जिम्यूल जो भी बोल लो कोई दिक्कत की बात नहीं, स्पेलिंग याद होनी चाहिए, बायोलॉजी में स्पेलिंग मैटर करती है। तो गैम्यूल फॉर्मेशन और बडिंग भी सिखा दिया था। गैम्यूल फॉर्मेशन किसके अंदर होती है? स्पॉन्जेस के अंदर होती है, और बडिंग किसके अंदर होती है? हाइड्रा के अंदर होती है। ये भी बात हम लोग ने कर ली थी। फिर मैंने आपको सेक्सुअल Reproduction के बारे में बताया, सेक्सुअल Reproduction क्या होता है, क्या होता है सेक्सुअल Reproduction, याद करो। सेक्सुअल Reproduction का मतलब है, सेक्सुअल Reproduction की फीचर क्या है? फर्टिलाइजेशन। ठीक है, सेक्सुअल Reproduction की फीचर क्या है? फर्टिलाइजेशन। जहां पे भी फर्टिलाइजेशन हो रही होगी बच्चों, ध्यान से सुनना, जहां पे भी फर्टिलाइजेशन हो रही होगी वही क्या है? सेक्सुअल Reproduction है। ठीक है, कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स में ऐसा भी होता है कि गैमेट तो फॉर्म हो जाते हैं लेकिन आगे चल के उस गैमेट का फ्यूजन नहीं होता। ठीक है, जिसे पार्थिनोजेनेसिस कहते हैं, नाम सुना होगा शायद आपने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर मैंने रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में शुरुआत कर दी थी। रिप्रोडक्टिव सिस्टम किसका? मेल का। ठीक है, मेल में अब मैंने आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में बातें करना शुरू कर दिया था। तो इतनी बातें I guess हो गई थी लास्ट लेक्चर में। क्या क्या बताया था मैंने आपको? मेल का जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसे मैं तीन पार्ट में डिवाइड कर रहा था। कौन कौन से तीन पार्ट? सबसे पहला जो पार्ट था उसे मैं कह रहा था प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। ठीक है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन उसे कहते हैं बच्चों जो दो फंक्शन करता है, एक तो गैमीट का फॉर्मेशन करता है और एक सेक्स हार्मोन बनाता है। ठीक है, अगर हम लोग मेल की बात करें तो मेल का जो गैमीट है उसे हम लोग क्या कहते हैं? स्पर्म। ठीक है, मेल के गैमीट को क्या कहते हैं हम लोग?
स्पर्म कहते हैं, ठीक है। और जो सेक्स हार्मोन है, अगर हम लोग हार्मोन की बात करें तो मेल का जो हार्मोन है उसे हम लोग कहते हैं एंड्रोजन। क्या कहते हैं? एंड्रोजन। और आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही एंड्रोजन के बारे में पढ़ना है इस लेसन में, कौन सा? टेस्टोस्टेरोन। नाम सुना है? ठीक है, कौन सा पढ़ना है आपको? टेस्टोस्टेरोन के बारे में, क्योंकि मेनली एंड्रोजन में 70 टू 80% टेस्टोस्टेरोन ही होता है। और भी बड़े सारे एंड्रोजन होते हैं लेकिन उनके बारे में हमको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मेनली हम लोग इस लेसन में किसके बारे में पढ़ना है? टेस्टोस्टेरोन के बारे में। तो ये बात समझ में आ गई, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन के बारे में समझ में आ गया। क्या होता है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन? वो ऑर्गन जो क्या क्या प्रोड्यूस करता है, गैमीट प्रोड्यूस करता है, साथ ही साथ क्या प्रोड्यूस करता है? सेक्स हार्मोन प्रोड्यूस करता है। तो कौन प्रोड्यूस कर रहा है मेल में? गैमीट कौन प्रोड्यूस कर रहा है? सेक्स हार्मोन कौन प्रोड्यूस कर रहा है? तो टेस्टिस प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। तो हम लोग टेस्टिस के बारे में पढ़ेंगे। फिर मैंने आपको बताया था एक्सेसरी डक्ट्स के बारे में। एक्सेसरी डक्ट्स क्या होती है? एक्सेसरी डक्ट्स वो रास्ते हैं जहां से मेल गैमीट बाहर आएगा। मेल गैमीट बाहर क्यों आ रहा है? क्योंकि जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस है वो मेल के अंदर नहीं होती ह्यूमंस में, ठीक है। ह्यूमंस के अंदर मेल के अंदर प्रोसेस नहीं होती, ये सारी प्रोसेस होती है फीमेल के अंदर फर्टिलाइजेशन की, ठीक है। तो मेल गैमेट को बाहर आना पड़ेगा। जिन रास्तों से, ध्यान से सुनना, जिन रास्तों से मेल गैमेट बाहर आएगा उन्हें हम लोग क्या कहेंगे? एक्सेसरी डक्ट कहेंगे। बड़े सारे रास्ते मैं आपको बताऊंगा, बड़ी सारी चीजें होती है, ठीक है। नेक्स्ट मैंने बात किया एक्सेसरी ग्लैंड्स के बारे में। एक्सेसरी ग्लैंड्स क्या होते हैं? जैसे मैंने आपको बताया था लास्ट लेक्चर में, याद करो मैंने आपको बताया था कि स्पर्म सॉरी सीमन में सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट ही स्पर्म होता है, ठीक है। एक पूरे सीमन में, एक एक सीमन की इजैकुलेशन में, सीमन क्या होता है? इजैकुलेटरी फ्लूइड, ठीक है, जो इजैकुलेट होता है, तो उसके अंदर से सिर्फ टेन परसेंट ही क्या प्रेजेंट होता है? स्पर्म प्रेजेंट होता है। बाकी का नाइनटी, नाइनटी परसेंट, ठीक है, बाकी का नाइनटी परसेंट क्या होता है? एक ग्लैंड का सिक्रीशन होता है। एक नहीं, एक्चुअली तीन ग्लैंड के सिक्रीशन होते हैं। उन तीनों ग्लैंड्स को हम लोग किसमें पढ़ेंगे? एक्सेसरी ग्लैंड्स में पढ़ने वाले, ठीक है। समझ में आया? इंट्रोडक्शन हो गया, रिकैप हो गया, सारी मेमोरी चीजें याद आ रही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग टेस्टिस के बारे में बात करेंगे। समझ में आ रही है बात? ठीक है। तो एक टेस्टिस प्रेजेंट कहाँ होता है? ठीक है, सबसे पहले हम लोग उसका लोकेशन पता करना है कि टेस्टिस ह्यूमंस के अंदर प्रेजेंट कहाँ होता है। तो एक मैं ह्यूमन बना रहा हूं यहाँ पे, ठीक है, कोई हंसेगा नहीं, मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है। तो ये जनरली, सॉरी सॉरी सॉरी, इतना भी बेकार नहीं बनाना है, ओके, थोड़ा बड़ा है, ठीक है। ये इसके हाथ है, हाथ थोड़े अजीब हो गए, चलेगा कोई बात नहीं, क्योंकि हमको हाथ के बारे में पढ़ना भी नहीं है, हमको कंसेप्ट समझना है बच्चों, ठीक है। ड्राइंग का ज़्यादा ड्राइंग के ज़्यादा मार्क्स नहीं होते पेपर में, ठीक है, ज़्यादा मार्क्स होते हैं लेबलिंग के, तो आपको कंसेप्ट समझ में आना चाहिए। ये इस बंदे के पैर हैं, ठीक है, ये इस बंदे के क्या है? तो टेस्टिस प्रेजेंट कहाँ होता है बच्चों, सुनो, ये आपके बॉडी की, ठीक है, या फिर ये किसी भी पर्सन के बॉडी की बॉडी कैविटी है जिसे सिलोम कहा जाता है। ये बॉडी कैविटी दो पार्ट में डिवाइड होती है। कैसे डिवाइड होती है? यहाँ पे एक ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसे डायफ्राम कहते हैं बच्चों, ठीक है, यहाँ पे एक ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसे क्या कहते हैं? डायफ्राम। ये डायफ्राम क्या करता है, इस बॉडी कैविटी को दो पार्ट में डिवाइड करता है। जो ऊपर वाली बॉडी कैविटी है, ये वाली बॉडी कैविटी, इसे कहते हैं थोरेसिक कैविटी। इसे क्या कहते हैं? थोरेसिक कैविटी, सही बात है। इस डायफ्राम के जो नीचे वाली बॉडी कैविटी है, ये वाली बॉडी कैविटी, ठीक है, इसे कहते हैं एब्डोमिनल कैविटी, एब्डोमिनल कैविटी, सही बात है, ठीक है। अब इस एब्डोमिनल के जो नीचे वाला पोर्शन होता है ना, ये वाला पोर्शन दिख रहा है, ये जो एब्डोमिनल का जो नीचे वाला पोर्शन है, इस रीजन को हम लोग पेल्विक रीजन कहते हैं। कौन सा रीजन कहते हैं? पेल्विक रीजन। और हमारा जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है वो जनरली जनरली इसी पेल्विक रीजन में प्रेजेंट होता है। लेकिन अगर हम लोग टेस्टिस की बात करें तो टेस्टिस यहाँ पे बॉडी के बाहर हैंग कर रहा होता है। देखो यहाँ पे एक टेस्टिस, यहाँ पे दो टेस्टिस, ठीक है। और ये एक पाउच लाइक ऑर्गन में, ये एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर में बॉडी के बाहर हैंग कर रहा होता है। इस पाउच लाइक स्ट्रक्चर को स्क्रोटम कहते हैं, ठीक है। इस पाउच लाइक स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? स्क्रोटम कहते हैं। तो आओ इसको थोड़ा सा बड़ा बना ले, ये मैं मिटा रहा हूं क्योंकि मुझे स्पेस चाहिए थोड़ी सी, ठीक है। तो ये समझ में आया, ये generally thoracic cavity, abdominal cavity और ये पेल्विक रीजन, पेल्विक रीजन के बाहर प्रेजेंट है कौन? टेस्टिस, समझ में आ रही है। और टेस्टिस एक आ, क्या कह सकते हैं, एक पाउच में प्रेजेंट है, उस पाउच को हम लोग क्या कहते हैं? स्क्रोटम, ठीक है। अब सबसे पहला क्वेश्चन ये बनता है, बोर्ड्स में काफी बार पूछा गया है कि ये जो टेस्टिस है ये बॉडी के बाहर क्यों प्रेजेंट होता है, ठीक है, टेस्टिस बॉडी के बाहर क्यों प्रेजेंट होता है? तो देखो हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि हमारे बॉडी का टेम्परेचर अराउंड अराउंड 37 डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है? 37 डिग्री सेल्सियस, और इसको मेंटेन करना पड़ेगा, ठीक है। अगर 37 डिग्री सेल्सियस नहीं रहा तो हमारे बॉडी में जितने भी केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं वो नहीं हो पाएंगे, ठीक है, जिसके वजह से हमारा बॉडी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर हम लोग स्पर्म प्रोडक्शन की बात करें तो स्पर्म प्रोडक्शन दो से ढाई डिग्री कम टेम्परेचर पे होता है, ठीक है, इससे दो से ढाई डिग्री कम टेम्परेचर हम लोग मान लेते हैं, अजम कर लेते हैं, अराउंड अराउंड 35 डिग्री सेल्सियस पे स्पर्म का प्रोडक्शन हो पाता है। स्पर्म का प्रोडक्शन 37 डिग्री सेल्सियस पे नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसीलिए बॉडी ने क्या किया है, बॉडी ने टेस्टिस को बाहर रख दिया है, ठीक है, एब्डोमिनल के बाहर रख दिया है, ताकि हमारे इसका जिसका जो टेम्परेचर है वो क्या हो, रेगुलेट हो, ठीक है, ज्यादा टेम्परेचर ना हो। इतनी बातें समझ में, तो ये एक नॉर्मल सा क्वेश्चन बन सकता है, क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है। ये मैं मिटा दूं।
देखो अब इस स्ट्रक्चर को हम लोग थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे और देखेंगे कि इस टेस्टिस के अंदर आखिरकार क्या-क्या चीजें प्रेजेंट होती है, ठीक है। इस, इस स्ट्रक्चर को हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा बनाने वाले हैं। तो देखो फॉर एग्जाम्पल ये है तुम्हारी एब्डोमिनल कैविटी, ठीक है, ये तुम्हारा लोअर एब्डोमिनल रीजन है, ठीक है, और इसके नीचे यहाँ पे टेस्टिस प्रेजेंट है, ठीक है, टेस्टिस तो नहीं, स्क्रोटम प्रेजेंट है। ये एक पाउच लाइक ऑर्गन है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, स्क्रोटम लिख दे। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। अच्छा एक और बात कि ये जो स्क्रोटम है ये पूरी तरह से बाहर नहीं है, ठीक है, मतलब ये हाँ कुछ चीजों से ये कनेक्टेड है, ऐसा एयर टाइट कंटेनर नहीं है। तो यहाँ पे जनरली छोटे छोटे होल्स प्रेजेंट होते हैं बच्चों, यहाँ पे छोटे छोटे होल्स प्रेजेंट होते हैं। इन होल्स को क्या कहते हैं, इनका नाम आपको पता होना चाहिए। इन होल्स को कहते हैं इनगुइनल कैनाल, यहाँ पे ऐसे, ठीक है। ये जो स्क्रोटम है ये पूरी तरह से बाहर प्रेजेंट नहीं होता है, इसमें छोटे छोटे होल्स प्रेजेंट है। अब इस होल से बड़ी सारी चीजें बाहर आई हुई है, ठीक है, इस होल से बड़ी सारी चीजें नीचे आई हुई है। इन होल्स को क्या नाम दिया मैंने अभी, इनको कहते हैं इनगुइनल कैनाल, इनगुइनल कैनाल, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, ये नाम याद हो जाएगा, ठीक है। ये है स्क्रोटम, अभी तक मैंने ज्यादा कुछ पढ़ाया नहीं है तुम लोग को। ये है बड़ा सा स्क्रोटम, ठीक है। ये स्क्रोटम पूरी तरह से बाहर नहीं होता, कुछ एक कैनाल प्रेजेंट होती है जिसके अंदर से बड़ी सारी चीजें नीचे आई हुई, नीचे आई हुई होती है। क्या चीजें होती है मैं बताता हूं अभी आपको, ठीक है। इस कैनाल को हम लोग क्या कहते हैं, इनगुइनल कैनाल। इतनी बातें क्लियर है। अब देखो हम सबको पता है कि दो प्रकार की मसल्स होती है, ठीक है, आपने भी, आपको भी, आपने भी पढ़ा होगा, दो टाइप की मसल होती है, नहीं पढ़ा तो सुन लो। दो टाइप की मसल होती है, एक होता है स्मूथ मसल और एक होता है स्केलेटल मसल, ठीक है। एक होता है स्मूथ मसल और एक होता है स्केलेटल मसल। स्मूथ मसल कौन सी मसल होती है, ऐसी मसल्स जिनको हम लोग अपने विल के अकॉर्डिंग मूव नहीं कर सकते, ठीक है। ऐसी मसल्स जिनको, जिनको हम अपने विल के अकॉर्डिंग मूव नहीं कर सकते उन्हें हम लोग स्मूथ मसल कहते हैं। लेकिन जिनको हम लोग अपने विल के अकॉर्डिंग मूव कर सकते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्केलेटल मसल्स, ठीक है। जैसे हमारे बाइसेप्स में जो मसल्स होती हैं, ठीक है, उन्हें हम लोग खुद से मूव कर सकते हैं। हम, हम अपना हाथ हिला रहे हैं तो मसल्स मूव हो रही है ना, so these are skeletal muscle जो मूव कर सकते हैं। लेकिन आपके जो इंटरनली ऑर्गन है, इंटरनल ऑर्गन जैसे आपका स्टमक है, ठीक है, उसके अंदर पेरिस्टालिसिस चल रही है, आपका ओसोफेगस है उसके अंदर पेरिस्टालिसिस चल रही है, तो क्या आप अपने पेरिस्टालिसिस को रोक सकते हैं खुद से? नहीं रोक सकते, ठीक है। क्यों नहीं रोक सकते? क्योंकि वो आपके विल के अकॉर्डिंग नहीं है और वो स्मूथ मसल से बना हुआ है, ठीक है। तो आपको क्या लगता है कि जो हमारा स्टमक है, हमारा जो स्टमक है वो कौन सी मसल से बना हुआ होता है, ठीक है। स्टमक की बाहर की लाइनिंग की बात कर रहा हूं मैं, वो कौन सी मसल से बना हुआ होता है, स्मूथ मसल से या स्केलेटल मसल से, ठीक है। कमेंट करके बताओ मुझे, हमारा जो स्टमक है वो कौन सी मसल से बना हुआ है, स्मूथ मसल से या फिर स्केलेटल मसल से, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता मैं बता देता हूं, आप लोग ने बाबा रामदेव को देखा होगा, ठीक है। बाबा रामदेव क्या कर सकते हैं, अपनी पेट को बहुत ही ज्यादा इजीली मूव करवा सकते हैं, ठीक है। तो अगर वो मूव कर सकते हैं तो हम भी मूव कर सकते हैं, सही बात है। इसका मतलब हमारा जो एब्डोमिनल मसल है वो स्केलेटन मसल से बना हुआ है। क्यों? क्योंकि वो क्योंकि हम उसे मूव कर सकते हैं, सही बात है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे एब्डोमिनल रीजन में स्केलेटन मसल्स प्रेजेंट है, सही है, ठीक है। यही स्केलेटन मसल्स का एक छोटा सा पार्ट स्क्रोटम के अंदर भी आया हुआ रहता है, ठीक है। किसके थ्रू आया हुआ रहता है? इनग्विनल कैनाल के थ्रू। तो यहीं पे ऐसे आया हुआ रहता है, देखो बच्चों ये, ठीक है, ये जो येलो कलर का जो मैंने बनाया है, it is a skeleton muscles जो कहां से आई हुई है, हमारे एब्डोमिनल के रीजन से आई हुई है। यहाँ पे बना दो मैं, इसका नाम क्या है, ठीक है, इसका नाम भी पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। ये जो मसल है स्केलेटन मसल्स, इसे कहते हैं क्रीमास्टर मसल। क्या कहते हैं? क्री, तो ये स्ट्रक्चर मिटा देता हूं मैं, तो आपको समझ में आ गया होगा ना, ठीक है। तो इसे हम लोग कहते हैं क्रीमास्टर, ठीक है। ये जो स्केलेटल मसल है इसे हम लोग क्या कहते हैं? Cremaster. Cremaster is a skeletal muscle. Note करते जाएंगे, ठीक है। I hope कि आप भी वहां पे अपनी बुक और पेन लेके बैठे होंगे और ये सारी चीजें नोट कर रहे होंगे, क्योंकि अगर आप ये सारी चीजें नोट नहीं करेंगे ना तो आप बाद में भूल जाने वाले हो ये सब नाम, ठीक है। बाद में आप जब अपनी बुक उठा के देखोगे तो बोलोगे यार ये सब क्या लिखा हुआ है, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है। लेकिन जब आप ये सारी चीजें नोट करोगे, ठीक है, रिवाइज करोगे, तो आपको सारा कंसेप्ट इजीली क्लियर हो जाएगा और याद भी रहेगा, ठीक है। आगे बात करें तो यहाँ से एक स्केलेटल मसल आई हुई है जिसका क्या नाम दिया मैंने, स्मूथ क्रीमास्टर मसल, ठीक है। मैंने क्या ही नाम दिया, साइंटिस्टों ने नाम दिया। इसी स्केलेटल मसल से ध्यान से सुनना, इसी स्केलेटल मसल्स के आगे एक और मसल प्रेजेंट होती है जो कि स्मूथ मसल होती है, और ये भी इसी इनग्विनल कैनाल के अंदर से आती है, यहां से, ये ग्रीन कलर वाली, ठीक है, it is a smooth muscle. समझ में आ रही है बात, ठीक है। ये जो येलो वाला बनाया था ये क्रीमास्टर मसल, ये स्केलेटल मसल था, ठीक है, जिसे हम लोग मूव कर पा रहे थे। लेकिन इसी के अंदर एक और मसल्स प्रेजेंट होती है जो कि स्मूथ मसल है, ठीक है। इस मसल्स का नाम है डेल्टॉस। क्या नाम है इसका? Deltoids. It is a smooth muscle. अब देखो, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये मसल्स का फंक्शन क्या है।
तो सुनो, जब भी सर्दियों का टाइम आता है, ठीक है, जब भी बाहर बहुत ही ज्यादा ठंडी होती है, अब देखो इसके अंदर तो टेम्परेचर हमको 35 डिग्री सेल्सियस रखना ही रखना है, क्योंकि स्पर्म की प्रोडक्शन उतनी टेम्परेचर पे होती है। तो बॉडी क्या करता है, बॉडी इन मसल्स के थ्रू, ठीक है, अगर बाहर का टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा ठंडा हो गया, ठीक है, विंटर चल रही है, बहुत ही ज्यादा ठंडा हो गया, तो बॉडी क्या करेगा, इन क्रीम, इस क्रीमेस्टर मसल के थ्रू, ठीक है, क्रीमेस्टर का फंक्शन बता रहा हूं, इस क्रीमेस्टर, क्रीमेस्टर मसल्स के थ्रू क्या करेगा, इस स्क्रोटम को अपनी तरफ पुल कर लेगा, ठीक है, इस क्रीमेस्टर मसल्स के थ्रू बॉडी क्या कर लेगा, स्क्रोटम को अपनी तरफ पुल कर लेगा, जिसकी वजह से उसको थोड़ी सी वार्मनेस मिल जाए, ठीक है। अगर हम लोग बात करें डेल्टोस की, तो डेल्टोस का फंक्शन होता है वो स्क्रोटम की साइज को थोड़ा सा छोटा कर देता है, ठीक है, स्क्रोटम की साइज को क्या कर देता है, थोड़ा सा छोटा कर देता है। अब इससे फायदा क्या होता है, आप लोग ने पढ़ा होगा, शायद अलायन रूल पढ़ा होगा आप लोग ने। तो अलायन रूल क्या कहते हैं कि जिसका भी सरफेस टेंशन, सरफेस एरिया कम होता है, ठीक है, सरफेस एरिया पता है ना, एक हाथी का सरफेस एरिया ज्यादा होगा एक चींटी के कंपैरिजन में, ठीक है, तो जिस भी पर्सन का, जिस भी ऑर्गन का सरफेस एरिया ज्यादा होता है, वहां से हीट लॉस भी उतना ही ज्यादा होता है, ठीक है। तो अगर इसका एरिया कम हो जाएगा, ठीक है, तो इसका, इसके अंदर से हीट लॉस भी इतना ज्यादा नहीं होगा। इसका मतलब हीट लॉस भी नहीं हो रहा है और ऊपर से वार्मनेस भी मिल रही है। इसका मतलब ये जो दोनों मसल्स हैं, ये दोनों टेम्परेचर रेगुलेशन में हेल्प करते हैं। लिख सकता हूं मैं, ये दोनों मसल किसमें हेल्प करते हैं, टेम्परेचर रेगुलेशन। इतनी बात क्लियर है, ठीक है, इतनी बात जो मैंने अभी तक बताई वो क्लियर है, सिंपल सी बात है, ठीक है। आ जाओ आगे। अभी स्क्रोटम के हम लोग ने मेन चीज तो बनाई नहीं, कौन सी मेन चीज, टेस्टिस। तो इसके सेंटर में दो टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, और single pair of testis present in the scrotum, ठीक है। कभी कभी एक बार एग्जाम में क्वेश्चन भी आया था कि कितने पेयर ऑफ टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं, तो बच्चों को दो वर्ड याद रहता है कि हाँ दो टेस्टिस है, मतलब वो आगे ऑप्शन टिक करके आ गए थे टू, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन क्या था, कितने पेयर ऑफ टेस्टिस प्रेजेंट है, तो आपको हमेशा याद रखना है a single pair of testis present in the, present in the male reproductive system, ठीक है। समझ में आ रही है, दीज आर टेस्टिस, लिख देता हूँ नहीं तो आप भूल जाओगे, सही है, सही बात है, इतनी बातें समझ में। अब इस टेस्टिस के अंदर क्या होता है, सुनो, इस टेस्टिस के अंदर छोटे छोटे लोब्स प्रेजेंट होते हैं बच्चों, ठीक है, और एक नहीं कई सारे लोब्स प्रेजेंट होते हैं। इस टेस्टिस के अंदर अगर हम लोग बात करें तो इसके अंदर छोटे छोटे क्या प्रेजेंट होते हैं, लोब्स प्रेजेंट होते हैं, ऐसे दिख रहा है, ये जो येलो कलर का बना रहा हूं, दीज आर द लोब्स. इन लोब्स को हम लोग क्या कहते हैं, टेस्टिकुलर लोब्यूल, ठीक है। लोब्स है, किसके अंदर प्रेजेंट है लोब्स, टेस्टिस के अंदर प्रेजेंट है, तो सिंपल सा नाम है टेस्टिकुलर लोब्यूल।
सही बात है, ठीक है, इतनी बातें समझ में आई, समझ में आई इतनी बात। कितने प्रेजेंट होते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये अराउंड, ध्यान से सुनो, ये अराउंड 200 टू 300 प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। 200 से लेके 300 के नंबर में पर टेस्टिस, ये भी लिख देता हूं यहाँ पे, पर टेस्टिस, ठीक है, इतनी बातें समझ में आ रही है। हर टेस्टिस में 200 से लेके 300 के बीच में टेस्टिकुलर लॉब्यूल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अगर मैं इस टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स को थोड़ा सा बड़ा बनाऊं, ठीक है, अब मुझे इसके अंदर भी देखना है कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, तो अगर मैं इस टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स के थोड़ा सा बड़ा बनाऊं तो इस टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स के अंदर एक ट्यूब लाइक सब्सटेंस प्रेजेंट होता है, ऐसा ट्यूब प्रेजेंट होता है, एक ऐसा ट्यूब प्रेजेंट होता है बच्चों, दिख रहा है, ठीक है, एक ऐसा ट्यूब प्रेजेंट होता है। इस ट्यूब को क्या नाम दे दिया गया है, इस ट्यूब को कहते हैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, सेमिनिफेरस। देखो नाम याद रखने का बिल्कुल सिंपल सा फंडा है, ठीक है। लोब्स प्रेजेंट है, ठीक है, क्या प्रेजेंट है, लोब्स प्रेजेंट है, तो किसके अंदर प्रेजेंट है, टेस्टिस के अंदर प्रेजेंट है, तो टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। ये ट्यूब प्रेजेंट है, ठीक है, तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। समझ में आ रही है बात? इतना आपको समझ में आया, इतनी बातें आपको समझ में आई। अब हम लोग को क्या पढ़ना है, अब हम लोग को इसके अंदर भी झांकना है, ठीक है। अब हम लोग को इस एक लोब को बाहर निकालना है, ठीक है। समझो ये एक लोब है, ठीक है, इस लोब को बाहर निकालना है, इसको ऐसे ट्रांसवर्स सेक्शन काटना है। ट्रांसवर्स सेक्शन समझते हो ना, ये एक लोब है तो इसको यहां से काटना है और इसको ऊपर से देखना है कि इसके अंदर कौन कौन सी चीजें प्रेजेंट है। अच्छा ये भी सुन लो कि कितने सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल प्रेजेंट होते हैं, ये तो हम लोग ने समझ लिया ना, टेस्टिकुलर लोब्यूल कितने प्रेजेंट होते हैं, 200 से लेके 300। कितने सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल प्रेजेंट होते हैं, तो ये अराउंड 1 से लेके 4, ठीक है, वैरी कर सकते हैं, किसी किसी लोब्यूल के अंदर 2 प्रेजेंट होगा, किसी के अंदर 3 प्रेजेंट होगा, किसी के अंदर एक भी प्रेजेंट हो सकता है। तो कितना, 1 से लेके 4 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल प्रेजेंट होता है एक लोब्यूल के अंदर। इतनी बातें समझ में आगे चले, ठीक है। आगे हम लोग को इसी लोब्यूल का ट्रांसवर्स सेक्शन पढ़ना है, ठीक है, उसी लोब्यूल का क्या पढ़ना है, ट्रांसवर्स सेक्शन। तो मैं क्या करता हूं, यहां से एक लोब्यूल निकालता हूं, ठीक है, इसको पकड़ता हूं और यहां पे ड्रॉ कर देता हूं। ये है वो लोब्यूल जो मैं अभी पढ़ रहा था, और इस लोब्यूल के अंदर क्या था, याद करो, मेरे साथ बोलो, इस इस लोब्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट था, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। तो यहाँ पे ऐसे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, सही है, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, इसे मैंने सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल कहा। ये बात समझ में। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे इसका ट्रांसवर्स सेक्शन पढ़ना है, तो मैं क्या करूंगा, इसको ऐसे बीच से कट कर दूंगा, ठीक है, इसको ऐसे बीच से कट कर दूंगा, ट्रांसवर्सली कट कर दूंगा और इसको ऊपर से देखूंगा कि इसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट है। तो, तो मुझे क्या क्या दिखेगा, ध्यान से सुनना, ट्रांसवर्स सेक्शन में हमको क्या क्या पढ़ना है।
ये मैंने थोड़ा सा बड़ा बना दिया इसी को, क्योंकि मुझे थोड़ा डिटेल में पढ़ना है इसके बारे में क्या क्या इसके अंदर प्रेजेंट होता है। तो सुनो ध्यान से, इसके अंदर अब ये देखो, ये छोटे छोटे क्या प्रेजेंट है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, ट्यूब था ना, तो इसको मैंने कट कर दिए, तो ऐसे हम लोग को छोटे छोटे सर्कल से दिख रहे हैं। ये क्या है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। लिख दो यहाँ पे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, ठीक है। अगर स्पेलिंग कोई गलत होती हो तो देख लेना, मेरा स्पेलिंग में थोड़ा सा हाइट, हाथ थोड़ा सा टाइट है, ठीक है बच्चों, तो देख लेना स्पेलिंग, मेरे हिसाब से तो सही है स्पेलिंग, ठीक है। ये है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। अब इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है देखो, ठीक है, इसके अंदर कुछ इस शेप के सेल प्रेजेंट होते हैं ऐसे, और ये सारे के सारे सेल्स एक दूसरे से टाइट जंक्शन के थ्रू अटैच होते हैं। थोड़ा मैंने बड़ा बना दिया, थोड़ा छोटा बनाते हैं। देखो ये सारे के सारे सेल्स एक दूसरे से टाइट जंक्शन के थ्रू क्या होते हैं, अटैच होते हैं, ठीक है। ये जो सेल्स दिख रहे हैं इनको मैं कलर कर देता हूँ, ये देखो, इनको कलर इसीलिए कर रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें समझ में आए, नहीं तो आप कंफ्यूज जाओगे कौन सा कहाँ प्रेजेंट है, सर आपने बताया ही नहीं। देख लो अच्छे से थोड़ा सा, ठीक है। ये जो दिख रहे हैं ये एक सेल्स प्रेजेंट होते हैं, ये सेल्स एक दूसरे से टाइट जंक्शन के थ्रू प्रेजेंट होते हैं बच्चों, ठीक है। ये जो सेल्स दिख रहे हैं ना ऐसे ऐसे करके, ये एक दूसरे से टाइट जंक्शन के थ्रू एक दूसरे से अटैच होते हैं, ठीक है। ये इनके बीच का टाइट जंक्शन है। जिन बच्चों को टाइट जंक्शन नहीं पता उनको बता दूं, सुनो, जिन बच्चों को टाइट जंक्शन नहीं पता उनको बता दूं, टाइट जंक्शन एक ऐसा पॉइंट होता है दो सेल्स के बीच में जहां से कोई भी चीजें पास नहीं हो सकती, ठीक है। अगर दो सेल्स एक दूसरे से टाइट जंक्शन से अटैच है ना, तो इनके बीच से कोई भी चीजें पास नहीं हो सकती, सिंपल सा मतलब है, ठीक है। ये जो सेल्स मैंने बनाए हैं, ठीक है, इन सेल्स को कहा जाता है नर्स सेल, इन्हें कहा जाता है नर्स सेल, ठीक है। एक नर्स सेल का क्या काम होता है, ठीक है, एक नर्स का काम क्या होता है, बच्चे की देखभाल करना, उसको नरिशमेंट देना, ठीक है। तो इस सेल का भी यही काम है, आगे चल के जो भी स्पर्म बनेंगे ना, उन स्पर्म को नरिशमेंट देने का काम किसका है, नर्स सेल का है, ठीक है। इस नर्स सेल्स के और भी नाम है, इन नर्स सेल्स को ही सस्टेन सस्टेंक्यूलर सेल्स भी कहते हैं, सस्टेंटिकुलर, ठीक है, इन सेल्स को सस्टेंटिकुलर सेल्स भी कहते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है। इन्हीं सेल्स को सर्टोली सेल्स भी कहते हैं, तो डरना नहीं है। अगर आपको इन तीनों में से कोई भी नाम आ जाए एग्जाम में, ठीक है, इन तीनों में से कोई भी नाम आ जाए तो आपको हमेशा पता होना चाहिए कि अच्छा इस सेल की बात हो रही है। तो इसे नर्स सेल भी कहते हैं, इसे सस्टेंटिकुलर सेल भी कहते हैं और इसे ही सर्टोली सेल भी कहते हैं। मेनली इसका फंक्शन क्या है, जितने भी स्पर्म्स बनेंगे उनको नरिशमेंट प्रोवाइड करना। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। कौन से सेल्स बनेंगे, ठीक है, कौन से सेल्स आगे चल के स्पर्म बनाएंगे, तो इन सर्टोली सेल्स के बीच में यहां यहां पे सेल्स प्रेजेंट होते हैं। दिख रहा है ये ग्रीन कलर का, ये जो ग्रीन कलर का मैंने बनाया ना, these are the cells which is responsible for the formation of sperms, ठीक है। यही आगे चल के क्या बनाने वाले हैं, स्पर्म्स बनाने वाले हैं। तो these are the stem cells, ठीक है। ये कैसे सेल्स हैं, स्टेम सेल्स। देखो मैं आपको ये एक अच्छी बात बताता हूँ, अच्छी बात तो क्या है, इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ आपके बुक के अकॉर्डिंग, कि जो मेन होते हैं ना, मेन, ठीक है, इनके अंदर जब स्पर्म का प्रोडक्शन शुरू हो जाता है, ठीक है, प्यूबर्टी के अराउंड, जब उनकी प्यूबर्टी की एज होती है अराउंड थर्टीन टू फोर्टीन एज, उस टाइम पे इनका स्पर्म का प्रोडक्शन शुरू हो जाता है और ये बंद ही नहीं होता, ठीक है, जब तक एक मैन जिंदा रहता है, ठीक है, अराउंड सिक्सटी सेवेंटी एटी तक, जब तक एक मैन जिंदा रहता है तब तक उसके अंदर स्पर्म का प्रोडक्शन कंटिन्यू होता रहता है, ठीक है। इसका मतलब ये स्टेम सेल्स है, ये हमेशा एक सेल्स बनाते रहते हैं, बनाते रहते हैं और ये खुद वापस फॉर्म हो जाते हैं। समझ में आ रही है बात? So these are stem cells. इन सेल्स को कहा जाता है स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोगोनिया, ठीक है, इसे स्पर्मेटोगोनिया भी कहेंगे या फिर स्पर्मेटोगोनियम भी कहेंगे, लिख दूं वो भी, स्पर्मेटोगोनियम, ठीक है, दोनों कह सकते हो, एक है स्पर्मेटोगोनिया, एक है स्पर्मेटोगोनियम। इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है, क्लियर है ये सारी चीजें, ठीक है। इस स्पेस पे जो जो खाली आपको स्पेस दिख रहा है, इंटरस्टिशियल स्पेस बोलते हैं ना इसको, जो जो खाली खाली स्पेस रहता है उसे इंटरस्टिशियल स्पेस बोलते हैं। तो इस इंटरस्टिशियल स्पेस, स्पेस में कुछ सेल्स पड़े होते हैं, तो अलग कलर से बनाते हैं, चलो ये इस इंटरस्टिशियल स्पेस पे मतलब क्या है, कहीं भी, ठीक है, इस पूरे स्पेस पे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को छोड़ के कहीं भी सेल्स प्रेजेंट होते हैं।
और ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेल है। क्यों? क्योंकि ये आगे चल के कुछ ऐसी चीजें प्रोड्यूस करेंगे जिसके वजह से ही स्पर्म का प्रोडक्शन चालू होगा, ठीक है। अगर ये वो चीज प्रोड्यूस नहीं करेंगे, क्या है बताता हूं मैं भी, अगर ये चीज वो प्रोड्यूस नहीं करेंगे, ठीक है, तो स्पर्म का प्रोडक्शन चालू नहीं हो सकता। इन सेल्स को क्या कहा जाता है? इन सेल्स को कहते हैं लेडिग सेल। क्या कहते हैं? लेडिग सेल। ये इंटरस्टिशियल स्पेस पे प्रेजेंट है, इसीलिए इसे इंटरस्टिशियल स्पेस सेल्स भी कहते हैं। एक और नाम है इनका, इंटरस्टिशियल सेल, ठीक है, इसे लेडिग सेल भी कहते हैं और इसे इंटरस्टिशियल सेल भी कहते हैं, ठीक है। ये क्या प्रोड्यूस करते हैं? ये प्रोड्यूस करते हैं मेल सेक्स हार्मोन। क्या प्रोड्यूस करते हैं ये? Male sex hormone. कौन सा हार्मोन बताया था मैंने आपको? एंड्रोजन, ठीक है। और एंड्रोजन में भी कौन सा? टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। तो मेनली ये प्रोड्यूस करने वाले हैं टेस्टोस्टेरोन। कब प्रोड्यूस करते हैं ये? ये प्रोडक्शन चालू करते हैं जब एक बॉय की प्यूबर्टी हिट होती है बच्चों, ठीक है। जब एक बॉय की प्यूबर्टी हिट होती है तब ये क्या करते हैं, सॉरी, इसका प्रोडक्शन स्टार्ट कर देते हैं टेस्टोस्टेरोन का, ठीक है। समझ में आ रही है बात? इतनी बातें आपको समझ में, आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, आपको टीयर्स ऑफ लोब्यूल समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसका नेक्स्ट लेक्चर में इसका हम लोग हार्मोनल कंट्रोल पढ़ेंगे कि कैसे, ठीक है, कौन कौन से हार्मोन रिलीज होते हैं जिसके वजह से टेस्टिक टेस्टिक टेस्टोस्टेरोन प्रेजेंट टेस्टोस्टेरोन रिलीज होगा, सॉरी I am sorry, ठीक है, जिसके अंदर टेस्टोस्टेरोन रिलीज होगा, ठीक है, वो सारी चीजें हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो अगर आपको ये सारा सब कुछ समझ में आया होगा, जितनी चीजें मैंने आपको बताई, ठीक है, tears of tears of lobules, ठीक है, आपको टेस्टिस का स्ट्रक्चर समझ में आएगा, सारी चीजें अगर आपको समझ में आई होंगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर से करना, ठीक है। अगर आपने अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी कर लो। अगर आप नए हो इस चैनल पे तो सबसे पहले जाओ चैनल में देखो, बड़ी सारी चीजें अवेलेबल है। अगर आपका भाई बहन है जो फिफ्थ या सिक्स क्लास में है तो उनके लिए भी वीडियो लेक्चर्स हमने ऑलरेडी अपलोड किए हुए हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलेंगे, ठीक है, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।